दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने Defence Classes में। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं SSC GD के answer key को लेके। आज हम लोग बात करने वाले हैं SSC GD के answer key को लेके। आप सभी लोगों ने चेक कर लिया होगा आपकी answer key आ चुकी है, ठीक है। SSC GD की answer key आ, आ चुकी है। आप सभी लोगों ने अपना अपना answer key मैच कर लिया होगा। आप लोगों ने इस बार का SSC का जो ट्रेंड देखा पेपर का, जिसमें आपके 80 क्वेश्चन पूछे गए थे और सारे के सारे क्वेश्चन 2 मार्क्स के थे। टोटल आपका होगा 160 मार्क्स का। इसके अलावा इस बार आपका निगेटिव मार्किंग भी थी, इस बार आपका निगेटिव मार्किंग भी थी, ठीक। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए और कितने बच्चे अपीयर हुए थे इस बार एग्जामिनेशन में, करीब करीब 58 लाख के आसपास। कितना? करीब करीब 58 लाख के आसपास, जिसमें से कुछ बच्चों ने तो एग्ज़ाम जाहिर सी बात है छोड़ा ही होगा। तो हम लोग मान के चलते करीब करीब 40 लाख के आसपास लोगों ने एग्ज़ाम दिया हुआ है, ठीक। अब देखिए इसकी जो एग्जैक्ट कट ऑफ हो सकती है, अब एग्जैक्ट का मतलब है, देखो जब तक result ना आए तब तक तो कोई नहीं बता सकता है कि आपकी एग्जैक्ट कट ऑफ कितनी जाएगी, लेकिन हम सभी लोग जितने भी लोग हैं एक अनुमान लगाते हैं कि हाँ इतने के आसपास अगर आपके क्वेश्चन सही होंगे तो आप लोग अपनी रनिंग को स्टार्ट कर सकते हो। इसके अलावा हम आप लोगों को ये भी बताएंगे कि अलग-अलग स्टेट की वैकेंसीज़ के हिसाब से अलग-अलग स्टेट की कितनी कट ऑफ जा सकती है। उसके लिए आपको कल एक डिटेल्ड वीडियो मैं डालूंगा जिसमें आप लोग अपना कट ऑफ जाके देख सकते हो। और मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि आने वाले समय में जब भी आपका result आएगा तो आप करोगे, देखो 5-10% तो एरर कहीं भी हो सकती है, लेकिन आसपास आपका कट ऑफ जो है उतना ही होगा। अब देखिए, अब SSC GD के कट ऑफ को लेकर के हम लोग अगर बात करें तो या समझें इसको थोड़ा सा, तो हमारे समझ में क्या चीज़ें आ रही हैं, ठीक है। सबसे बड़ी बात कि इस बार निगेटिव मार्किंग है, इस बार हमारा निगेटिव है, ठीक है। तो अगर जैसे अभी हम लोगों ने देखा था या समझा answer key को देख करके कि जिस बच्चे का, यानी मोस्ट बच्चे जो हैं वो 50 से 60 के बीच में, यानी 50 क्वेश्चन से 60 क्वेश्चन के बीच में जो है उनका राइट या रॉन्ग दिख रहा है। यानी ज़्यादातर मोस्ट क्वेश्चन जो हमारे पास आए, जो बच्चों ने फीडबैक दिया, उसमें ये देखने को मिल रहा है कि 50 से लेके 60 के बीच में ज़्यादातर बच्चों के क्वेश्चंस ठीक हैं, जो एवरेज स्टूडेंट थे, जो पढ़ लिख रहे थे, जो तैयारी कर रहे थे, ठीक है ना। अब कुछ बच्चों के तो 20-30 भी हैं, तो अब उनको, उनकी चर्चा हम लोग नहीं करेंगे, तो ओनली एग्ज़ाम देने गए थे, एग्ज़ाम दिया था, वो एग्ज़ाम में अपीयर हुए थे, बस उनका इतना ही मतलब था। लेकिन जो एक एवरेज स्टूडेंट था जो लगातार तैयारी कर रहा था, उन सबके अगर हम लोग क्वेश्चन की बात करें कितना उन्होंने राइट या रॉन्ग किया है, तो अप्रॉक्स मैं मान के चलता हूँ 50 से 60 के बीच में वो अपने अपने बता रहे हैं क्वेश्चन को राइट की। तो इस हिसाब से अगर हम लोग देखें दोस्तों, तो जो हमारा मार्क्स बन रहा है रॉ 100 से लेकर के 120 तक। अब देखिए कुछ बच्चों का होगा उसमें कि उन्होंने कुछ गलतियां भी की होंगी, किसी के 5 क्वेश्चन गलत होंगे तो किसी के 10 क्वेश्चन गलत होंगे, किसी के 10 से ज़्यादा भी होंगे। अब देखिए जो नॉर्मलाइजेशन होगा SSC का, आप लोगों ने देखा है पिछले तीन चार एग्ज़ाम को देखा आप लोगों ने और बहुत तेज़ी से SSC इस समय काम कर रही है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए हम ये कह सकते हैं कि आज आपका जो है result answer key आपकी आ चुकी है। जिस, जिसको को थोड़ा सा मिस्टेक होगा अपना क्वेश्चन को इरेज करेगा, अपना डालेगा इरेजिंग के लिए। इसके अलावा जो आपका result है वो हम लोग मान के चलते हैं कि आपका मार्च लास्ट या अप्रैल के फर्स्ट वीक तक आपका result आ जाना चाहिए, ठीक है ना। अब देखिए ये एग्जैक्ट कट ऑफ की जो वीडियो होगी वो आप लोगों को कल देखने को मिलेगी। अब जैसे देखिए हम लोग यहाँ देख ले, लेते हैं एक बच्चे का हम लोगों ने answer key ले रखा है। इनके मोस्टली देखो क्वेश्चन अगर हम लोग देखें तो ज़्यादातर क्वेश्चन इस बच्चे के ठीक है, इसने बहुत सारे क्वेश्चन को ठीक किया। ये देख आप लोग आके देख सकते हो, इसमें इसने बहुत सारे क्वेश्चन को ठीक किया। बस अब इसकी मिस्टेक कहाँ पे देखने को मिल रही है, इसने गलती कहाँ, आप देख सकते हो बहुत सारे क्वेश्चन इसने ठीक किया। यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हो बहुत सारे क्वेश्चन इसके ठीक हैं, कुछ क्वेश्चन इसके रॉन्ग हैं, बाकी ज़्यादातर इसके क्वेश्चन ठीक हैं। और इस बच्चे के जो क्वेश्चन ठीक हुए हैं मैं आपको बता दूं एग्जैक्ट इसके ठीक हुए हैं 56। कितने क्वेश्चन? 56। बट इसकी प्रॉब्लम क्या है, इसने 18 क्वेश्चन जो है रॉन्ग अटेम्प्ट किए हैं, 18 क्वेश्चंस रॉन्ग अटेम्प्ट किए हैं। अब देखिए इसके लिए डिटेल्ड वीडियो आपको कल देखने को मिलेगी, जिसमें हम लोग बता पाएंगे कि आप लोग का कट ऑफ अप्रॉक्स कितना जाना ठीक होगा या कितना जा सकता है, और आप लोग अपनी फिजिकल की तैयारी कैसे कर सकते हो और आगे क्या-क्या चीज़ें और बेहतर कर सकते हो, उसके बारे में भी हम लोग कल बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। इसके अलावा दोस्तों देखिए आप चैनल के होम पेज पे जाएंगे तो टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, जहां पे आपको बहुत सारी जानकारियां देखने को मिलती हैं कि कौन सी वैकेंसीज आ रही हैं, किस तरीके से क्या एग्जाम पैटर्न चल रहा है, कौन-कौन से क्वेश्चन, सब चीज़ें आपको वहाँ टेलीग्राम पे फ्री मिलता है। तो आप लोग कृपया टेलीग्राम से भी जुड़ें और चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you. जय हिंद, जय।